इंसानी शरीर में मिली सबसे अजीव हो गरीब चीजे पार्ट 3 सबसे पहले इंडिया के नागपुर में रहने वाले संजु भगत जब डॉक्टर के पास अपना बड़ा सा पेट लेकर गए तो डॉक्टर्स को लगा कि शायद उनके पेट में ट्यूमर होगा लेकिन जब वो संजु की सरजरी कर रहे थे तो उनके होश उड़ गए क्योंकि उनके पेट के अंदर से एक अजीब से क्रियेचर का हाथ बाहर आ रहा था और जब उन्होंने उस क्रियेचर को बाहर निकाला तो पता चला कि ये संजु का जुडवा भाई है जिसे संजु ने जब वो खुद अपनी मा के कोक में था तब ही अपने भाई को गलती से खा लिया था और फिर 36 सालों तक संजु का भाई संजु के पेट में ही पलता रहा लेकिन दीदी आखिस अपने में ऐसा क्या देख रही होगी कि वो सापको ही निगल गई मुझे कॉमेंटर बताईगा